हे गाईज आजकी स्टूडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप एक YouTube Creator हैं और आप Shorts बनाते हैं सिर्फ तो आपका Shorts वायर नहीं पो रहा है आपका Shorts Shorts बेटा में नहीं आ रहा है जैसे इस्क्रीन पे आप स्कॉल करते हैं तो Story Type में आता है वो नहीं आ रहा है उस बहुत जाला excited हो गया मैंने सुचा क्यों ना मैं अपने users को बता हूँ कि मैंने वीडियो कैसे upload की थी और उसके upload करने का अच्छा process क्या है जिसे उनके भी वीडियो पे व्यूज आ जाए और उनकी वीडियो जो है कैसे description लिख सकते हैं इन सभी के बारे में मैं आपको details में बताऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले आपको अपने YouTube चैनल पे आजाना है YouTube चैनल पे आने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा home, shots, subscription, library और आपको इन दोनों के बीच में आपको यहाँ पे दिखेगा plus sign तो shots create करने के लिए आप यहाँ पे plus sign पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे तीन option मिलता है आपको upload video, create shot और go live, create shot पे आप क्लिक करेंगे और create shot पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ से shots बना सकते हैं तो यहां पर दूस्तों मैं आपको बताऊंगा पहले कि आप यहां से देख सकते हैं कि सबसे पहले option दिया है add music, speed, timer and filter का तो इन सभी के बारे में शायद आपको पता होगा क्योंकि बहुत सारी drills ऐसी चल नहीं हैं जिस पे look filters वगरा लगाते हैं और slow motion वगरा बनाते हैं लेकिन यहां पर मैं आपको नहीं पता है फिर भी आपको बता देता हूँ speed पर आप जब क्लिक करेंगे तो आप यहां से speed को control कर सकते हैं जिसमें आप slow motion वीडियो बना सकते हैं timer पर क्लिक करके आप यहां से time set कर सकते हैं 10 second 20 second और जो भी आप अपने हिसाब से select कर लें इसके बाद दोस्तों यहां पर filter है जिसमें रंग भी रंगे चेहरे दिखते हैं लोगों के और दोस्तों यहां पर आपको एक gallery का option दिया है तो अगर आप चाहें तो gallery से भी अपनी वीडियो ले सकते हैं otherwise आप चाहें तो अपने mobile से shoot कर रहे हैं तो आप direct यहां पर option दिया है red वाला जो उस पर click करके आप वीडियो को shoot कर सकते हैं यहां पर दोस्तों मैं अपने gallery से एक वीडियो उठाऊंगा तो यहां पर दोस्तों जो है यहां पर आपको title लिखना है title कैसे लिखते हैं चलिए मैं आपको यह भी बता देता हूँ साथ ही साथ title के साथ में आपको emojis बगारा भी लगाना है जिससे लोगों को यह लगे इस वीडियो में कुछ तो बात है इसे click करके जरूर देखना चाहिए और अगर आपकी वीडियो सेकेंड में है तो सेकेंड में रुखना कोई भी पॉसिबल किसी के लिए भी पॉसिबल हो सकता है तो यहां पर हम सब सब पहले एक title लिखेंगे तो यहां पर दोस्तों मैंने title तो अपना लिख लिया आप देख सकते हैं बेस्ट इंट्रो और अपने चैनल का नाम भी लिखा है मैंने साथ में Shorts भी लिखा है अब यहां पर क्या होगा कि अब हम यहां पर लगाएंगे Hashtag तो Hashtag दोस्तों आप लगा सकते हैं यहां पर Hashtag Shorts और एक और लगाएंगे Hashtag Viral अगर आप चाहें तो एक से दो लगा सकते हैं इसके बाद दोस्तों यहां पर आ हो जाएगा तो यह जब दोनों मैच करेंगे तो आपका SEO भी हो गया यह complete इसके बाद यहाँ पे आपका public आता है अन्लिस्टेड आता है प्राइवेट का option आता है तो आप अपने हिसाब से इसे set कर सकते हैं और इसके बाद दूसरों यहाँ पे जो most important जो आपका option है no it's not made for kids तो यह दो option आपको हमेशा याद रखना है अगर आप इसे याद नहीं रखेंगे तो आप YouTube की community guidelines को पालन नहीं करेंगे तो आपकी वीडियो रुख सकती है जिस पे आपको ना views मिलेंगे ना कुछ मतलब फाइदा आपका नहीं होगा सीधी बात तो यहाँ पर दूस्तों आपको देच सकता है कि अगर आपकी वीडियो में कोई content गलत है harassment type का content है तो आप उसे upload ना करें otherwise community guidelines के इधर बाहर हो गई तो कोई मतलब नहीं है आपके वीडियो क्रेट करनेगा आपकी मेहनत बरबाद हो जाएगी यहां से आप second option select कर लेंगे no it's not made for kids और दूसरा जो option है यहाँ पर no don't आप देख सकते हैं यहाँ पर आपकी यूर वीडियो uploading यहाँ पर देख सकते हैं यह पंचाइड में percent process में है और यह upload हो चुकी है दोस्तों तो इस तरह से आप भी अपने यूट्व शॉट्स को create कर सकते हैं आसानी से viral कर सकते हैं और यूट्व फॉंड्स से पैसा कमा सकते जा हुआ जिए देख भाबस कर सकते हैं नगर कर सकते हैं यह कि अल्यूट।